नमस्कार, मैं ravish kumar. क्या संयुक्त राष्ट्र 24 घंटे में gaza के उत्तरी हिस्से से 10 लाख लोगों को हटाकर दक्षिणी हिस्से में ले जा सकता है? संयुक्त राष्ट्र की ओर से बताया गया है कि israel ने उससे कहा है कि 24 घंटे के भीतर ही अपने स्टाफ और नागरिकों को वहां से हटाना होगा। संयुक्त राष्ट्र ने कहा है कि इस तरह का विस्थापन नामुमकिन है और इसके बहुत भयानक परिणाम हो सकते हैं। बिना बिजली के gaza के भीतरी इलाकों तक यह खबर कैसे पहुंच रही है, कहना मुश्किल है। israel की सेना के प्रवक्ता ने संयुक्त राष्ट्र के इस बयान की पुष्टि नहीं की है, लेकिन पत्रकारों से कहा है कि हम समय देने की कोशिश कर रहे हैं और समझते हैं कि ये काम 24 घंटे में नहीं हो सकता। न्यूयॉर्क टाइम्स ने इसे इस तरह से छापा है कि israel की सेना ने संकेत किया है कि 24 घंटे की डेडलाइन नहीं है। israel की सेना ने कहा है कि दक्षिण की तरफ सुरक्षित रास्ता देने के लिए हमने अपने हमले को नियंत्रित किया है, मगर यह ध्यान रखना चाहिए कि हम युद्ध के मैदान में हैं। israel की सेना ने यह भी कहा है कि gaza शहर के सभी शहरी को वाडी gaza के दक्षिण की ओर चले जाना चाहिए। अपनी सुरक्षा के लिए यह जगह खाली करनी होगी। जब अगली घोषणा होगी तभी वे अपनी जगह पर लौट सकते हैं। israel की सीमा से लगी तारों की तरफ जाने की कोशिश ना हो। hamas gaza के भीतर है और gaza के मासूम लोगों के घरों में रह रहा है। israel की सेना के इस बयान से साफ नहीं है कि इतने सारे लोग कहां चले जाएंगे और जब उनकी इमारतों को ध्वस्त कर दिया जाएगा तो लौटकर कहां रहेंगे। हमने आपको 12 अक्टूबर के वीडियो में gaza से रिपोर्ट कर रही पत्रकार प्लेस्तिया के बारे में बताया था। इंस्टाग्राम पर प्लेस्तिया अलकाद और पत्रकार मोताज अजैजा ने एक वीडियो जारी कर कहा है कि israel ने 11 लाख लोगों से कहा है कि दक्षिणी gaza की ओर चले जाएं। वे चाहते हैं कि gaza खाली हो जाए ताकि उसे पूरी तरह तबाह कर दिया जाए। लोगों का कहना है कि उन्हें दुख था कि परिवार के लोग और घर खत्म हो गए, पर अब हम अपनी पूरी मातृभूमि खोने जा रहे हैं और किसी को हमारी कोई परवाह नहीं। हमारे लिए दुआ कीजिए। उन्होंने लिखा है कि क्या हम 20 किलोमीटर चलकर जाएंगे? कहाँ जाएंगे? क्या हम सड़कों पर रहेंगे? आपने देखा होगा कि हम 3 दिनों से वीडियो में gaza बोल रहे हैं, फिलिस्तीन बोल रहे हैं। किसी ने संशोधन किया है कि gaza बोलिए और फलस्तीन बोलिए, तो हम आज से सुधार कर रहे हैं। यह भयानक कहर है। israel की सेना को साफ-साफ बयान देना चाहिए कि ऐसा कोई आदेश है भी या नहीं। वह यह भी बताए कि gaza के लोगों का क्या होगा। अगर लोग नहीं भाग पाए तो क्या वह हमला रोकेगा? वहां के लोगों ने कई दिनों से ठीक से खाया पिया नहीं होगा, प्यासे होंगे। इस हाल में उनसे कहा जा रहा है कि 10 लाख लोग 20 किलोमीटर पैदल भागकर दक्षिण की तरफ चले जाएं।
वहां उनके रहने का कोई ठिकाना नहीं। यहां के लोगों को यह भी लग रहा है कि उनसे उनकी मातृभूमि छीन ली जा रही है। उसके बाद Israel क्या करेगा सभी को अंदाजा है। इतने सारे लोगों का एक साथ भागना भी संभव नहीं, भगदड़ मच जाएगी। लगता है Israel बम के साथ साथ लोगों को दहशत और भगदड़ से मार देना चाहता है। बहुत लोग निकलने भी लगे हैं, ऐसी खबरें आ रही हैं। Israel की सरकार बदहवास हो चुकी है। उसे लगता है कि gaza के आम लोगों को मारकर ही hamas का बदला लिया जा सकेगा। संयुक्त राष्ट्र ने ट्विटर पर बयान जारी किया है। बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है, यहां तक कि युद्ध के नियम भी होते हैं, हर किसी को उसका आदर करना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानून युद्ध से घिरे नागरिकों की रक्षा के लिए है। बिना किसी भेदभाव के उन तक मानवीय मदद पहुंचाना ही हमारा मकसद है। यही नहीं, जिनीवा कन्वेंशन के नियमों के बारे में एक लिंक भी ट्वीट कर दिया गया है ताकि लोग पढ़ सकें। Israel किसी की नहीं सुन रहा। उसने तीन लाख से अधिक नागरिकों को वर्दी पहना दी है, हथियार सौंप दिया है। gaza पर जमीनी हमले की तैयारी में है। Israel की सेना के प्रवक्ता ने कहा है कि Israel की लड़ाई एक आतंकी संगठन से है, ना कि gaza की जनता से। हम नागरिकों को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते हैं, मगर हम hamas, आईसिस को अपने बॉर्डर के पास नहीं रख सकते। अब इस बयान पर यकीन कौन करेगा? तमाम तस्वीरें आ रही हैं, इमारतें गिराई जा रही हैं, लोग मर रहे हैं, अस्पतालों में बिजली नहीं है, पानी नहीं है, और Israel कह रहा है हम नागरिकों को नुकसान नहीं पहुंचा रहे हैं। पड़ोसी देश जॉर्डन का कहना है कि Israel gaza तक मदद पहुंचाने नहीं दे रहा है, वह अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन कर रहा है। संयुक्त राष्ट्र ने बताया है कि शनिवार से लेकर अब तक चार लाख से अधिक लोग gaza से विस्थापित हो गए हैं। मानवाधिकार संगठन ह्यूमन राइट्स वॉच ने इसकी पुष्टि कर दी है कि Israel gaza पर सफेद फास्फोरस बरसा रहा है। ह्यूमन राइट्स वॉच ने कहा है कि सफेद फास्फोरस के इस्तेमाल से नागरिकों को गंभीर और लंबे समय तक रहने वाले घाव हो जाते हैं। ह्यूमन राइट्स वॉच ने ऐसे दो वीडियो की पुष्टि की है जिनमें gaza शहर के बंदरगाह और लेबनान Israel बॉर्डर पर हवाई हमले से सफेद फास्फोरस गिराया जा रहा है। सफेद फास्फोरस ऑक्सीजन के संपर्क में आते ही जलने लगता है और तब तक जलता रहता है जब तक इसे बुझाया न जाए या ऑक्सीजन की कमी ना पैदा हो। इसके जलने से अत्यधिक गर्मी पैदा होती है। त्वचा के संपर्क में आने पर यह बहुत बुरी तरह से चमड़ी जला देता है, हड्डी तक मांस को पिघलाता है। यह खून में मिल जाता है और आंतरिक अंगों को फेल कर सकता है। घाव की पट्टी खोलने पर फिर से आग पकड़ सकती है क्योंकि ऑक्सीजन के संपर्क में आ जाता है। छोटे घाव भी जानलेवा साबित हो जाते हैं।
जो बच जाते हैं उनकी त्वचा खींच जाती है और विकलांग कर सकती है। ह्यूमन राइट्स वॉच ने कहा है कि israel द्वारा घनी आबादी वाले क्षेत्रों में इसका इस्तेमाल अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानूनों का उल्लंघन है, जिसके तहत नागरिकों को कम से कम नुकसान पहुंचाना चाहिए। जमीन के मुकाबले हवा से सफेद फास्फोरस गिराना ज्यादा लोगों को प्रभावित कर सकता है। israel ने यही किया। इस आरोप को लेकर israel की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। israel चमड़ी जलाने से लेकर घर जलाने के काम में लग गया है। पानी बंद कर प्यास से मार रहा है। इसी तरह लोगों के फोन पर कॉल आ जाते हैं कि तीन मिनट में इमारत खाली कर देनी है, बम गिरने वाला है। इतने कम समय में कोई दसवीं मंजिल से नीचे भी नहीं आ सकता, अपने घर से निकलकर कहीं भाग भी नहीं सकता। अब कह रहा है 24 घंटे में 11 लाख लोग दक्षिण के छोटे से हिस्से में जमा हो जाएं। दक्षिणी छोर पर 10 लाख 11 लाख लोगों के पहुंचने से अलग तरीके की ही तबाही आ सकती है। hamas ने इसे israel का फेक प्रोपेगेंडा बताते हुए कहा है कि लोग अपने घरों में ही रहें, कहीं न जाएं। क्या लोग hamas की बात सुनेंगे या संयुक्त राष्ट्र की बात मानेंगे जो उनके लिए रास्ता निकालने की कोशिश कर रहा है? लोग जाएं तो कहां जाएं? egypt के राष्ट्रपति अल सीसी ने कहा है कि gaza के लोग अपनी ही जमीन पर रहें। अस्पताल है नहीं, पानी है नहीं, बिजली है नहीं, इस हालत में उनकी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। gaza का अल शिफा अस्पताल सबका अंतिम आसरा है, मगर यह अस्पताल भी संकट का शिकार है। इसके बाहर मरीजों की भीड़ है। सोशल मीडिया में ऐसे कई वीडियो चल रहे हैं जिनमें आप देख सकते हैं कि घायल बच्चों को लेकर लोग अस्पताल में घुसने की होड़ कर रहे हैं। महिलाओं और बच्चों के शवों की लंबी कतारों के वीडियो साझा किए जा रहे हैं। एसोसिएटेड प्रेस ने अल शिफा अस्पताल के बारे में लिखा है कि gaza के इस सबसे बड़े अस्पताल में शवों की बाढ़ आ गई है। रिश्तेदारों के पहचान करने से पहले और शव आ जाते हैं। अस्पताल कह रहा है कि उसके पास मरने वालों को रखने के लिए जगह नहीं। अस्पताल के मुर्दा घर में एक बार में 30 शवों को ही रखा जा सकता है। अस्पताल के बाहर पार्किंग लॉट में शवों को रखना पड़ रहा है। कुछ को टेंट में, कुछ को सीमेंट के फर्श पर, कुछ को खुले आसमान के नीचे छोड़ दिया गया है। ये अस्पताल वैसे ही अभाव में काम करता है और अब israel के पानी, बिजली, राशन और ईंधन बंद कर देने के बाद हालत और बदतर हो गई है। gaza के स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा है कि हम नाजुक स्थिति में हैं। एम्बुलेंस घायलों तक नहीं पहुंच पा रही है, घायल आईसीयू तक नहीं जा पा रहे हैं और मरने वाले मुर्दा घर भी नहीं जा पा रहे हैं। israel ने अंतर्राष्ट्रीय युद्ध के सभी नियम कायदों को ताक पर रख दिया है। ऐसा नहीं है कि सारा israel एक ही तरह से सोच रहा है। israel के भीतर भी लोग gaza की इस हालत और israel की क्रूरता को लेकर चिंतित हैं, उसके खिलाफ बोल रहे हैं।
हारेट्ज़ अखबार ने एक फिलिस्तीनी लेखिका का लेख छाप दिया है। क्या आप सोच सकते हैं कि भारत के अखबार में कभी ऐसा हो सकता है या इसके गोदी मीडिया के चैनलों पर? हानिन मजदाली फलस्तीनी हैं और हारेट्ज़ में कॉलम लिखती हैं। उनके लेख का शीर्षक है, ग़ज़ा को दिए जा रहे सामूहिक दंड को ना कहो। हानिन लिखती हैं कि दक्षिण में परिवार के परिवार खत्म हो गए, युवाओं की लाशें बिछी हैं, बच्चे चीख रहे हैं। इन सभी को देखने और समझने के लिए किसी को गांधी होने की जरूरत नहीं, न संत होने की जरूरत है। इस इलाके में वर्षों से Israel की बर्बरता देखने वाली फलस्तीन की एक महिला के रूप में वे इस अपराध को पहचानती हैं, इसलिए साफ-साफ कहती हैं कि यह उनके लिए नैतिक रूप से स्वीकार्य नहीं है। वे लिखती हैं कि मैं इसकी गवाह बनकर कांप रही हूं, लेकिन मैं यह भी समझती हूं कि यह बर्बरता क्यों बरती जा रही है। मैं hamas के हमले को सही ठहराने के लिए नहीं कह रही, बल्कि बताने के लिए कह रही हूं कि जिसे Israel के ज्यादातर लोग वर्षों से नहीं देख सके। नतीजा यह हुआ कि आज वे भी सदमे में हैं। कोई यहां फलस्तीन के बारे में बात करने के लिए तैयार नहीं। वे चाहते हैं कि ग़ज़ा मिट जाए, जो भी यहां रहता है मिट जाए। Israel के लोगों की अंतरात्मा की इस चुप्पी को तोड़ना होगा। हानिन मजादली लिखती हैं कि युद्ध के समय की भी नैतिकता होती है, होनी भी चाहिए ताकि जीवन बचा रहे। एक ऐसे समय में जब Israel राष्ट्रवाद की आंधी में है, बदले की नफरत का शिकार है, उसी देश का अखबार फलस्तीन में रहने वाली महिला की आवाज को जगह दे रहा है, छाप रहा है। चिरकुट एंकरों वाले गोदी मीडिया के देश भारत में यह हमले से भी ज्यादा अकल्पनीय और हैरान करने वाली बात है। केवल हारेट्ज़ नहीं, जेरूसलम पोस्ट के दूसरे पन्ने पर भी एक रिपोर्ट छपी है। रिपोर्ट इस बहस को छेड़ती है कि ग़ज़ा में बिजली पानी की सप्लाई बंद करना नैतिक है या ज्यादती है। माइन हॉफमैन सवाल उठा रहे हैं कि hamas ने जो किया उसके बदले में पानी बिजली बंद कर Israel नैतिक और कानूनी रूप से सही कर रहा है या नहीं। इस रिपोर्ट में Israel की ही एक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर इस गुस्से को समझते हुए कह रहे हैं कि उनके भी छात्र मारे गए हैं, Israel कैसे नहीं बदला लेगा। मगर प्रोफेसर यह भी कह रहे हैं कि आपको यह भी याद रखना होगा कि ग़ज़ा में 20 लाख लोग रहते हैं और सभी आतंकवादी नहीं हैं। बंधकों को छुड़ाने के लिए hamas के साथ टैक्टिकल तरीके अपनाए जाएं, इसमें कोई गलती नहीं, मगर पानी बिजली बंद कर देना अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के हिसाब से गलत है।
इस तूफान में Israel के दो अखबारों में इस तरह की रिपोर्टिंग हो रही है। जो देश अपने लोगों की मौत के शोक में डूबा है, गुस्से से भरा है, उसकी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर कह रहे हैं पानी बिजली बंद कर देना गलत है। उसके एक अखबार में फलस्तीनी महिला का लेख छपता है कि हर इजरायलियों को आंखें खोलकर देखना चाहिए कि उनका देश gaza के साथ किस तरह की बर्बरता करता रहा है। कई बार यकीन नहीं होता। ऐसे तमाम मौकों पर भारत के पत्रकारों की रिपोर्टिंग देख लीजिए। गोदी मीडिया का एक एंकर तो नूह की हिंसा के समय परमानेंट सॉल्यूशन की बात करने लगा। बिना अदालती फैसले के बुलडोजर से जब घर गिराए जाने लगे, तब गोदी मीडिया के एंकर ताली बजाने लगे और आप उनके साथ राष्ट्रवादी होने लगे। मगर उसी Israel के अखबारों की रिपोर्टिंग आप देख लीजिए। हारेट्ज में Israel के वकील और राजनीतिक कार्यकर्ता माइकल सफार्ड का लेख छपा है कि बिल्कुल hamas ने मानवता के साथ अपराध किया है। हम सब जानते हैं कि कौन मारा गया है, कौन अगवा हुआ है। इसका सदमा लिए हजारों की संख्या में इजरायली वर्षों तक चलते रहेंगे, लेकिन इसके बाद भी युद्ध के नियम इस तरह से बदला लेने की इजाजत नहीं देते हैं। युद्ध के भी मानवीय नियम होते हैं। gaza कितनी छोटी जगह है, यहां के लोग सारी दुनिया से मिलने वाली मदद के भरोसे जीते हैं। इसके बाद भी दुनिया को यहां की तबाही और त्रासदी नजर नहीं आती। Israel के भीतर से ही gaza के लिए आवाज आ रही है। दुनिया के बड़े-बड़े नेता gaza को लेकर साफ-साफ नहीं बोल पा रहे हैं, मगर वहां की जनता, Israel की जनता जो अखबार पढ़ती है, उनमें कितनी तरह की आवाजें हैं। इसी समय में gaza के साथ हो रही नाइंसाफी पर वहां के वकील, पत्रकार, प्रोफेसर सब खुलकर बोल रहे हैं, चीख रहे हैं। इजरायली पत्रकार गिडियन लेवी ने लिखा है कि हम hamas के खिलाफ हैं, gaza के सभी लोगों के नहीं। लेवी ने लिखा है कि Israel के बॉर्डर इलाकों की दहशत को समझ पाना मुश्किल है। इससे भी ज्यादा मुश्किल है gaza के रिमल जिले में फैली दहशत को समझना। gaza की त्रासदी और पीड़ा को समझने के लिए किसी कंपटीशन की जरूरत नहीं कि कौन ज्यादा पीड़ा में है। हिंदी के कूड़ा अखबारों को उठाकर देख लीजिए, खोजिए कि उनमें इस तरह से खबरें लिखी गई हैं या नहीं। समझिए कि आपके अखबार और चैनल आपको किस तरह की भीड़ में बदल रहे हैं। ये अखबार नहीं चाहते कि आप नागरिक और इंसान बनकर सोचें, जैसा हारेट्ज इस वक्त कर रहा है। बस आपको भीड़ में बदल देना चाहते हैं ताकि आप सभी को एक नेता के पीछे हाँक दिया जाए। Israel में उस नेता को अखबार सनकी, तानाशाह और भ्रष्ट लिख रहे हैं, इसी वक्त लिख रहे हैं, सर्वे छाप रहे हैं, बता रहे हैं कि 90% जनता netanyahu को जिम्मेदार मानती है। लेवी की इस लाइन को भारत के पत्रकारिता संस्थानों की दीवारों पर लिख देना चाहिए।
मुझे नहीं पता कि माखनलाल चतुर्वेदी पत्रकारिता विश्वविद्यालय और भारतीय जनसंचार संस्थान के प्रोफेसरों में इसे पढ़ाने का नैतिक साहस बचा है या नहीं, या राजनीतिक निष्ठा ने उन्हें इस लायक ही नहीं छोड़ा, पता नहीं। लेवी की यह पंक्ति आप भी नोट कर लीजिए। वे कहते हैं कि यह कैसे मुमकिन है कि हम ग़ज़ा से आने वाली तस्वीरों से न हिल जाएं और उनका मजाक उड़ाएं। हम ये कैसे भूल सकते हैं कि ये इंसान हैं जिन्हें उनकी जमीन से बेदखल कर शरणार्थी बना दिया गया। हानिन मजदाली लिखती हैं कि मुझे लगता है कि ग़ज़ा के नागरिकों के अमानवीयकरण के खिलाफ बोलना मेरा नैतिक और सार्वभौमिक फर्ज है, इस जगह और उन लोगों के प्रति जो यहां मेरे साथ रहते हैं। मुझे लगता है कि यह मेरा फर्ज है कि मैं बदले और सामूहिक सजा के खिलाफ बोलूं। बिजली पानी रोकना, नागरिकों को भूखा मारना, ग़ज़ा के केंद्र का सर्वनाश कर देना, ये किसी भी तरह से सही जवाब नहीं है और कोई उपाय नहीं है। ये सब युद्ध के अपराध हैं। माखनलाल चतुर्वेदी पत्रकारिता विश्वविद्यालय के छात्रों को सोचना चाहिए कि क्या इस तरह की पत्रकारिता का भविष्य भारत में बचा है, उनके क्लासरूम में बचा है, वाइस चांसलर के कमरे में इस पर बात करने की जगह बची है या नहीं, उन्हें पूछना चाहिए। गिडियन लेवी कहते हैं कि इस समय Israel के दक्षिणी भाग में लोगों के साथ खड़े होने के साथ यह भी मुमकिन होना चाहिए कि हम याद रखें कि उस पार भी इंसान रहते हैं। इस समय में भी हमें hamas और ग़ज़ा के लोगों के बीच फर्क कर पाना चाहिए। इस समय में भी ग़ज़ा के बारे में मानवीय तरीके से बात कर पाना मुमकिन होना चाहिए। धर्म के नाम पर सन की हो चुकी राजनीति के इस दौर में हारेत्स और जेरूसलम पोस्ट की रिपोर्टिंग होश में लाने का काम कर सकती है भारत में। सोचिए, गोदी मीडिया देखते देखते आप क्या से क्या बना दिए गए। यहां अरुंधति रॉय के तेरह साल पुराने भाषण पर यूएपीए लगाने की बात हो रही है। पत्रकार और संपादक चुप हैं और लोग समर्थन कर रहे हैं। उनमें साहस नहीं है कि इसे गलत लिख सकें। लेखकों ने भी बोला तो दबे स्वरों में। Israel की सनक पर इन सब का असर नहीं पड़ रहा है। दक्षिण Israel से लेकर tel aviv में रेड अलर्ट के सायरन बज रहे हैं। लोगों से बंकर में छिपने के लिए कहा जा रहा है। वही ग़ज़ा के लोगों पर बम गिराने से पहले तीन मिनट का समय दिया जाता है, कभी-कभी वह भी नहीं। ग़ज़ा की आधी आबादी को आधी जगह में अपने आप को किसी तरह से ठूंस लेने के लिए कहा गया है। ग़ज़ा शहर ग़ज़ा पट्टी के पांच प्रशासनिक ब्लॉक में से एक है।
Israel ने कहा है कि उसने बीती रात साढ़े सात सौ सैनिक ठिकानों पर हमला किया। इसमें बारह ऊंची रिहायशी इमारतें भी हैं। अल जजीरा के मुताबिक इस समय ग़ज़ा के भीतर ही तीन लाख चालीस हजार लोगों का विस्थापन हो चुका है। यह ग़ज़ा की पंद्रह प्रतिशत आबादी है। ये ग़ज़ा से बाहर नहीं गए हैं, मगर उसी छोटी सी पट्टी में एक जगह से दूसरी जगह भाग रहे हैं। सवा दो लाख लोगों ने संयुक्त राष्ट्र के स्कूलों में शरण ली है। पांच लाख लोगों के पास राशन का जरिया नहीं। बमबारी और ईंधन की कमी के कारण ग़ज़ा के पांच में से तीन पानी के प्लांट काम नहीं कर रहे हैं। हमारे पास नई तस्वीरें नहीं हैं। कॉपीराइट नियमों के कारण हम कहीं से भी तस्वीर या वीडियो नहीं ले सकते, इसलिए संयुक्त राष्ट्र के इस वीडियो का फिर से इस्तेमाल कर रहे हैं। जिन चैनलों के पास सब कुछ है, वो रिपोर्टर को मानेसर भेजकर पैराग्लाइडिंग कराकर रिपोर्टिंग का मजाक उड़ाने में लगे हैं। लाखों लोग भूखे हैं, प्यासे हैं, दुनिया कैसे देख सकती है? Israel के प्रमुख अखबारों में अब यह बात बहुत सफाई से उभरने लगी है कि hamas और ग़ज़ा के लोग अलग-अलग हैं। hamas के हमले के लिए ग़ज़ा के सभी 20 लाख लोगों को इस तरह से नहीं मारा जा सकता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के महासचिव ने egypt के राष्ट्रपति से कहा है कि वह मानवाधिकार के नाम पर मदद पहुंचाने भर का रास्ता they, Rafah सीमा को खोले ताकि मेडिकल हेल्प पहुंचाई जा सके।
I'm really worried. Heart goes to all those who have lost their lives and their families, both from Israel and, and, and Palestine.
WHO ने कहा है कि इस वक्त में ग़ज़ा में स्वास्थ्य व्यवस्था ध्वस्त होने के कगार पर पहुंच गई है।
This is a very sad moment. Um,
अस्पतालों के पास कुछ ही घंटों की बिजली बची है, जनरेटर के लिए भी ईंधन ज्यादा नहीं।
but in this conflict, still, I think those who need uh, support should be supported, and those who need protection should be uh, protected.
इस कारण जीवन रक्षक मशीनें कभी भी बंद हो सकती हैं और मरीजों की जान जा सकती है। इलाज बंद हो जाएगा।
Uh, I just came from Cairo actually yesterday.
अल शिफा में घायलों के इलाज के लिए दवाओं की कमी बढ़ती जा रही है।
Came back from Cairo, uh, and uh, I met uh, President.
WHO ने कहा है कि शनिवार के हमले से लेकर अभी तक चौंतीस स्वास्थ्य केंद्रों पर हमला हुआ है। ड्यूटी पर काम कर रहे ग्यारह स्वास्थ्यकर्मियों की मौत हो गई, सोलह घायल हो गए, बीस एम्बुलेंस क्षतिग्रस्त हो गई। समय बहुत कम है, इसलिए इन चीजों की आपूर्ति बहुत कम समय में करनी होगी। इस जंग को रोकने की जरूरत है और मानवाधिकार गलियारा बनना चाहिए ताकि मदद पहुंचे। अल शिफा में कितने ही डॉक्टर होंगे, आप कल्पना कीजिए वे किस तरह से इस हालात में दिन रात मरीजों की जान बचा रहे होंगे। उनके लिए भी यह काम असंभव होता जा रहा है। america के विदेश सचिव मध्य पूर्व के दौरे पर हैं। क्या america किसी नए समाधान की तरफ काम कर रहा है? खुलकर भले बयान ना दे रहा हो, लेकिन Israel को रोकना क्या अब उसके लिए संभव है? hamas ने कहा है कि Israel के हमले में तेरह बंधक मारे गए हैं, मगर उनकी पूरी जानकारी नहीं दी गई है, ऐसी खबरें छपी हैं।
qatar में फलस्तीन के पक्ष में प्रदर्शन हो रहे हैं। आमतौर पर यहां धरना प्रदर्शन की इजाजत नहीं, मगर qatar में फलस्तीन के लिए इजाजत दी गई। बता रहा है यह सब कि अरब देशों की जनता में israel के जवाबी हमलों को लेकर कैसी प्रतिक्रियाएं हैं। काहिरा में अरब देशों के विदेश मंत्रियों की आपात बैठक बुलाई गई, जिसके बाद विदेश मंत्रियों ने israel से कहा कि औपनिवेशिक शक्ति ऑक्यूपाइंग पावर के रूप में वह अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन करे और दो राष्ट्र के समाधान के लिए बातचीत की मेज पर आए ताकि आजाद फलस्तीन का गठन हो। लेकिन क्या israel इस बारे में किसी की सुनेगा? फलस्तीन की आजादी और गठन की बात पर क्यों आएगा? मस्कट में यूरोपियन यूनियन और गल्फ काउंसिल कॉरपोरेशन की बैठक हुई, जिसके बाद साझा बयान जारी हुआ कि मानवाधिकार के नियमों का पालन जरूरी है, hamas को भी बंधकों को रिहा करना होगा और gaza में पानी, बिजली, दवा की सप्लाई का रास्ता खुलना चाहिए। इस तरह की हिंसा ना हो, इसके लिए राजनीतिक समाधान निकालना चाहिए। दो राष्ट्र के निर्माण की बात होनी चाहिए। इस संगठन ने भी hamas और gaza के लोगों में साफ-साफ फर्क किया है। gaza और फिलिस्तीन को लेकर israel पर दबाव तो बन रहा है, लेकिन सवाल है कि israel की सरकार netanyahu को सुनाई दे रहा है या नहीं। 7 अक्टूबर को जब hamas ने हमला किया, तब भारत के प्रधानमंत्री ने आतंकी घटना बताते हुए इसकी निंदा की और ट्विटर पर israel को भरोसा दिया कि इस घड़ी में भारत की जनता उनके साथ है। इसी बयान को विदेश मंत्री ने भी ट्वीट कर दिया। अलग से उस दिन विदेश मंत्रालय का कोई आधिकारिक बयान नहीं आया। एक दिन बाद 8 अक्टूबर को कांग्रेस की तरफ से जयराम रमेश ने यह बयान जारी किया, जिसमें कहा गया कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस israel के निर्दोष नागरिकों पर हुए क्रूर हमलों की कड़े शब्दों में निंदा करती है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सदैव मानना रहा है कि आत्मसम्मान, समानता और गरिमा के जीवन के लिए फलस्तीनी लोगों की वैध आकांक्षाओं को israel के वैध राष्ट्रीय सुरक्षा हितों को सुनिश्चित करते हुए केवल बातचीत की प्रक्रिया के माध्यम से पूरा किया जाना चाहिए। किसी भी प्रकार की हिंसा कभी भी कोई समाधान नहीं दे सकती और इसे रोकना चाहिए। अगले दिन 9 अक्टूबर को कांग्रेस कार्य समिति की बैठक के बाद पार्टी अपने बयान के आखिर में फिर से israel hamas हिंसा पर एक और बयान देती है, जिसमें लिखा गया कि कांग्रेस middleeast में छिड़े युद्ध और हजार से अधिक लोगों के मारे जाने पर गहरा दुख और पीड़ा व्यक्त करती है। सीडब्ल्यूसी फलस्तीनी लोगों की जमीन, स्वशासन और आत्मसम्मान एवं गरिमा के साथ जीने के अधिकारों के लिए अपने दीर्घकालिक समर्थन को दोहराती है। सीडब्ल्यूसी तुरंत युद्ध विराम और वर्तमान संघर्ष को जन्म देने वाले अपरिहार्य मुद्दों सहित सभी लंबित मुद्दों पर बातचीत शुरू करने का आह्वान करती है। कांग्रेस के इस बयान पर असम के मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा ट्वीट करते हैं कि कांग्रेस कार्य समिति का प्रस्ताव पाकिस्तान और तालिबान से मेल खाता है। तीनों ही hamas की निंदा नहीं करते, israel पर हमले की निंदा नहीं करते, जो महिलाएँ और बच्चे बंधक बनाए गए हैं उन पर कुछ नहीं कहते। राष्ट्रहित का बलिदान कर तुष्टीकरण की राजनीति करना कांग्रेस के डीएनए में है। इस ट्वीट में हेमंता पाकिस्तान के बयान को भी शामिल करते हैं। तेजस्वी सूर्या बीजेपी के सांसद हैं, मीडिया को बयान देते हैं कि hamas और फिलिस्तीन के बीच में कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। hamas एक आतंकी संगठन है। अफसोस की बात है कि जब सारी दुनिया hamas के आतंकी हमले की निंदा कर रही है, तब कांग्रेस ने वोट बैंक की राजनीति के चलते अपनी कार्य समिति के प्रस्ताव में ठीक से इसकी निंदा नहीं की। विदेश मंत्रालय की प्रतिक्रिया के बाद तेजस्वी सूर्या को सबसे पहले अपना भी कंफ्यूजन दूर करना चाहिए, जो कह रहे थे कि hamas और फिलिस्तीन के बीच कंफ्यूज नहीं होना चाहिए।
जो hamas का यार है, भारत का गद्दार है। जो hamas का यार है, भारत का गद्दार है।
Israel हमारा भाई है। बनारस में कुछ वकील israel के समर्थन में सड़क पर आ गए। इन लोगों का यही कहना था कि वे सभी प्रकार के आतंक के खिलाफ हैं। बनारस में कई जगहों पर israel भारत की दोस्ती के पोस्टर भी लगाए गए हैं। लेकिन अब जब भारत फलस्तीन की मांग के साथ आ गया है, क्या ये लोग फलस्तीन के लिए भी प्रदर्शन करेंगे? gaza के लोगों के लिए भी प्रदर्शन करेंगे? फलस्तीन की मांग को लेकर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के छात्र प्रदर्शन करने लगे। क्या अब उनसे मुकदमा हटा लिया जाएगा, रिहा किया जाएगा? विदेश मंत्रालय ही फलस्तीन की मांग कर रहा है। जैसे बनारस में वकील israel के पक्ष में प्रदर्शन कर सकते हैं, वैसे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के छात्र फलस्तीन के लिए क्यों नहीं प्रदर्शन कर सकते हैं? सात अक्टूबर के हमले के बाद से कई देशों में प्रतिक्रियाएँ आ गई थीं। कई देशों ने दो राष्ट्र की बात साफ-साफ कह दी, मगर भारत की प्रतिक्रिया छह दिन के बाद आई। इतने दिन क्यों लगे, विदेश मंत्री बता सकते हैं। जबकि कांग्रेस के कुछ ऐसी ही प्रतिक्रिया 8 अक्टूबर को आ गई थी। क्या यह अजीब नहीं कि विपक्षी दल की प्रतिक्रिया पहले आती है, सरकार की चार दिनों के बाद? हमले के छह दिन के बाद विदेश मंत्रालय की जब प्रतिक्रिया आई, तब फिर आईटी सेल वालों का मजाक उड़ने लगा, जो फलस्तीन की मांग की बात को hamas से जोड़ रहे थे। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची कहते हैं कि इस मामले में हमारी लंबे समय से नीति रही है कि भारत संप्रभु, स्वतंत्र और सक्षम फलस्तीनी राज्य की स्थापना की मांग करता रहा है। दोनों देशों के बीच सीमाओं की सुरक्षित पहचान होनी चाहिए और israel के साथ शांति होनी चाहिए। उम्मीद है उन लोगों को इस बयान से फर्क समझ आ गया होगा कि hamas की निंदा करना, फलस्तीन का समर्थन करना दोनों अलग मामला है। यह सब चलता रहेगा, लेकिन क्या Israel gaza को मोहलत देगा?
मदद का रास्ता देगा। hamas पर भी बंधकों को रिहा करने का दबाव होना चाहिए ताकि इस समस्या के हल के लिए भी रास्ता बने। आपने इतना लंबा वीडियो धीरज के साथ देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार, मैं ravish kumar.